কংগ্রেস যাই বলুক না কেন, কেন্দ্রীয় মন্ত্রী হরিভাই পার্থিবভাই প্যাটেল কিন্তু বলছেন এবারের বাজেটও যথেষ্ট ভালো হবে। ANM NEWS কে হরিভাই পার্থিবভাই প্যাটেল কি বললেন শুনবো।
हमारे साथ है minister of state coal and mines Haribhai sir, आइए उनसे बात कर लेते हैं। सर, बजट आने वाला है, फर्स्ट फरवरी को पेश होगा। पीएम मोदी ने भी ये कहा है कि जनता की उम्मीदों वाला ये बजट होगा। आप किस तरीके से दिख रहे हैं?
भारत सरकार का फर्स्ट फरवरी को बजट आने वाला है। उसमें जो जिस प्रकार से उन्होंने पॉलिसी बनाने का सोचा है, तो देश का ग्रोथ अगले साल 7.5% होने वाला है और सभी लोगों के लिए अच्छी योजनाएं हैं, फिर भी कुछ में सुधार करके जैसा प्रधानमंत्री ने बताया कि लोगों की उम्मीद की तरह हम बजट पेश करेंगे। मुझे भी विश्वास है कि प्रजा का भला के लिए लोगों को अच्छी सुविधा मिले और देश का डेवलपमेंट अच्छा हो, इस प्रकार का बजट जरूर आएगा।
सर, अगर राहुल गांधी की बात करें तो उसने, उन्होंने ट्वीट करके एक बात कही है कि जीडीपी रेट जो है, जीडीपी ग्रोथ डाउन है, इंफ्रास्ट्रक्चर डाउन है, फार्मिंग डाउन है, सारी जो पोजीशन है, जॉब जो ग्रोथ है वो भी डाउन है, तो डोंट वरी बी हैप्पी एक टैगलाइन भी गाने का लगाया है। तो यहाँ पर एक कमेंट पास किया गया है, उसको किस तरीके से देखें?
देखिए, कांग्रेस की 50 साल सरकार रही, ये देश बनाने में कांग्रेस ने कुछ नहीं किया। इंफ्रास्ट्रक्चर बाकी है ऐसा बोलता है, तो आज तक 50 साल में क्यों नहीं किया? और कुछ भी ट्वीट करना, अभी कांग्रेस को जो चुनाव आती है तो ईवीएम पर ठिकरा फोड़ती है।
पी चिदम्बरम जी ने भी ये कहा, जैसे कि अरुण जेटली जी ने कहा कि 2017-18 में 6.75 है जीडीपी की अगर बात करें, और 2018-19 में 7 से 7.5 तक जाएगा ग्रोथ। लेकिन पी चिदम्बरम जी का यहाँ पर साफ तौर पर कहना है कि ऐसा नहीं हो सकता।
देखिए, कांग्रेस का जो नेता लोग हैं उनको ये सब बोलना पड़ता है।
मैं सुचित्रा मुखर्जी, ANM NEWS के दिल्ली से।